तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा हम लोग इमोशनल स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये चैप्टर एक अफसाना है। जी हाँ, 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 10 है, 10वां चैप्टर, उसका नाम है ibrahim saqqa और ये चैप्टर एक अफसाना है। ना ही बहुत ज़्यादा लंबा है और ना ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा छोटा, मतलब मीडियम में है और बहुत ही ज़्यादा इमोशनल कर देने वाली कहानी है। लास्ट में बहुत ही ज़्यादा मतलब आपके आँख से आंसू आ जाएगा। जैसे फिल्म होता है ना कि स्टार्टिंग तो ठीक ठाक रहता है, बीच में भी मतलब उतना ज़्यादा मतलब इमोशनल इंसान नहीं होता है, लेकिन लास्ट में ले जाकर इमोशनल कर देता है फिल्म। लास्ट में हीरो और हीरोइन मर जाता है, एक्टर और एक्ट्रेस। बिल्कुल इसी तरह इस कहानी में भी हुआ है। लास्ट में जो कहानी है ना ऐसे ख़त्म होती है कि इंसान रो देगा। लास्ट में हीरो और हीरोइन मर जाता है। लोग स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस कहानी के जो लिखने वाले हैं, यानी कि इस अफसाना के जो अफसाना निगार हैं, वो है Salam bin razzak. तो इनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि मुसन्निफ़ के बारे में यानी कि लेखक के बारे में जानना ज़रूरी होता है। आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। और उसके बाद से एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोग को ये अफसाना बताऊँगी और बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग समझेंगे। हाँ, याद रखिएगा कि इमोशनल नहीं हो जाना है, कहानी को पढ़ना है, कहानी में डूबना नहीं है, ठीक है। और जिन लोगों का दिल साफ होगा ना, वो सच में रो देंगे, मतलब इमोशनल कर देने वाली कहानी है। सबसे पहले Salam bin razzak के बारे में समझ लेते हैं। इनकी पैदाइश हुई है 15 नवंबर 1941 ईस्वी को महाराष्ट्र के पनवेल में। यहाँ से इस बार क्वेश्चन पूछा था कि Salam bin razzak की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहा था, ऑप्शन में दिया था महाराष्ट्र। तो अगर आप लोगों के एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोगों को एकदम सही सही टिक कर लेना है। याद कर लीजिए अभी के अभी कि Salam bin razzak की पैदाइश कहाँ हुई, तो महाराष्ट्र के पनवेल में। कब? तो 15 नवंबर 1941 ईस्वी को, ठीक है। और तालीम की बात कर ले, शिक्षा, तो इनकी जो शिक्षा है वो diploma in education. Bombay municipal corporation के स्कूल से ये 35 बरस तक उस्ताद की हैसियत से जॉब करते रहे, ठीक है। और 1999 ईस्वी में, यानी कि 35 साल के बाद 1999 में ये सुबुकदोश हुए, यानी कि रिटायर हुए। कहाँ पर? तो बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल में ये 35 सालों तक उस्ताद के तौर पर पढ़ाते रहे और 35 साल के बाद 1999 में ये रिटायर हुए थे और कुछ वक्त के लिए ये बम्बई में ही रहे थे, मुकीम रहे। 1964 में इनका पहला अफसाना शाये हुआ, याद रखिएगा। Salam bin razzak का पहला अफसाना कब शाये हुआ, कब प्रकाशित हुआ? तो 1964 में। ऑप्शन में दिया रहेगा, एकदम सही टिक करना है आप लोगों को। अब देखिए, Salam bin razzak जो है ना, उर्दू के अलावा हिंदी और मराठी भी जानते हैं, क्योंकि ये हिंदी और मराठी की ज़ुबानों को, ज़ुबान की जो किताब है ना, उसको उर्दू में ट्रांसलेट किए हैं, इसी वजह से। माहम की खाड़ी जो है ना, ये लिखा गया है कृष्ण कोल्हटकर के द्वारा लिखा गया था मराठी में, और मराठी से इन्होंने उर्दू में ट्रांसलेट किया माहम की खाड़ी नाम की किताब को। तो ये किताब जो है ना तर्जुमा है, यानी कि ट्रांसलेट किया हुआ है। किसने ट्रांसलेट किया है? तो Salam bin razzak ने किया है, ठीक है ना। तो इससे पता क्या चल रहा है कि Salam bin razzak मराठी भी जानते हैं, तभी तो मराठी की किताबों को उर्दू में ट्रांसलेट किए हैं ना। तो माहम की खाड़ी नाम का ये तर्जुमा किताब है, याद रखना है, यानी कि ट्रांसलेट किया हुआ किताब है। किसने किया है? Salam bin razzak ने, ठीक है।
और हिंदी में बात कर ले तो हिंदी में इन्होंने एक अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब लिखा था जिसका नाम है धीनू। और धीनू ये जो कहानी का किताब है कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। और आगे बढ़ते हैं, इनके कुछ अफसानवी मजमुए यानी कि कहानी की किताब का नाम आप लोग के बुक में दिया गया है, जैसे कि नंगी दोपहर का सिपाही, ये उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ। मुआबर ये उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और सबसे इम्पॉर्टेंट किताब का नाम, कहानी की किताब का नाम याद रखिएगा, शिकस्ता बूतों के दरमियान, ये सबसे फेमस प्रचलित कहानी का किताब है, Salam bin razzak के द्वारा लिखा गया शिकस्ता बूतों के दरमियान, ये 2001 ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और जब ये प्रकाशित हुआ ना 2001 में, तो बहुत ही ज़्यादा मशहूर व मकबूल हुआ, जिसके वजह से Salam bin razzak को बहुत ज़्यादा शोहरत मिली। Salam bin razzak के द्वारा लिखा गया था ये कहानी का किताब, तो ये बहुत ज़्यादा प्रचलित हुआ, बहुत ज़्यादा फेमस हुआ, जिसकी वजह से Salam bin razzak भी और भी ज़्यादा मशहूर और मकबूल होते चले गए, ठीक है। और इसी कहानी की किताब का ये कहानी है जो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। आज के इस चैप्टर में जो हम लोग अफसाना पढ़ने वाले हैं, ये अफसाना किस किताब का है? तो शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम के अफसाना का किताब का ये अफसाना है, ठीक है। और नेशनल बुक ट्रस्ट द्वारा जो है ना एक तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट किया हुआ किताब है उसरी हिंदी कहानियाँ, ये प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में। ये भी याद रखिएगा, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछते, अभी तक तो पूछा नहीं गया है, लेकिन हो सकता है कि आप लोग एग्जाम में इस बार पूछ दे। उन्नीस सौ अंठानवे में साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला था Salam bin razzak को। कब? उन्नीस सौ अंठानवे में साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड, it means translate जब ये करते थे, ट्रांसलेशन में बहुत ज़्यादा माहिर थे, हिंदी और मराठी की किताबों को उर्दू में ट्रांसलेट करते थे ना, तो इनको तर्जुमा अवार्ड मिला था। साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में मिला था। और उसके बाद से 2004 में फिर इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला, किसके वजह से? तो शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम के ये किताब लिखने की वजह से। मैं बोल रही हूँ ना, बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था ये किताब, और 2004 में यही किताब लिखने की वजह से Salam bin razzak को साहित्य अकेडमी इनाम मिला। और उन्नीस सौ अंठानवे में इनको साहित्य अकेडमी तर्जुमा अवार्ड मिला था। ये दोनों याद रखना है, ठीक। तो यहाँ पर हो गया Salam bin razzak के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट, बस इनके बारे में इतना ही दिया है आप लोगों के बुक में। अब चलिए मैं आप लोगों को ये पूरा अफसाना, पूरी कहानी एकदम स्टार्टिंग से बताती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब हम लोग समझते हैं स्टार्टिंग से इस अफसाने को। देखिए ये कहानी है कहाँ की, तो रेगिस्तानी इलाके की। रेगिस्तानी इलाके में एक गांव रहता है जिसका नाम रहता है धोरन। धोरन गांव की ये कहानी है। और ध्यान रखिएगा इस कहानी में लेखक यानी कि Salam bin razzak खुद शामिल है। मतलब ये खुद ऐसा लग रहा है कि कहानी को बता रहे हैं, और अब मतलब ये कहानी रियल रियल जैसे एकदम लग रहा है कि सच्ची घटना है उस तरह, ठीक है ना। खुद Salam bin razzak इस कहानी में है और बता रहे हैं कि धोरन गांव में एक स्कूल रहता है, ठीक है ना। एक स्कूल यहाँ पर मैं लिख दे रही हूँ, स्कूल लिखना मैं भूल गई। धोरन गांव के स्कूल में Salam bin razzak जो है वो इंस्पेक्टर के तौर पर गए रहते हैं। किसके तौर पर? इंस्पेक्टर के तौर पर गए रहते हैं। जब उस स्कूल में जाते हैं ना तो उनको याद आने लगता है कि वो इसी स्कूल में 25 साल पहले मास्टर साहब यानी कि टीचर हुआ करते थे। याद रखिएगा, धोरन गांव के स्कूल में Salam bin razzak जो है ना, कितने सालों के बाद आए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर, तो 25 सालों के बाद, 25 इयर्स लेटर। और उसी स्कूल में 25 साल पहले यानी कि 25, 25 ईयर एगो यानी कि 25 साल पहले क्या रहते थे, वो टीचर हुआ करते थे। तो अपने आप को बता रहे हैं कि मैं गया उस स्कूल में, तो फिर उस स्कूल के जो हेड हेडमास्टर थे, हेडमास्टर का नाम मैं लिखना भूल गई हूँ, अब्दुल रब नाम था, ठीक है, अब्दुल रब, ठीक है, याद रखिएगा। उस स्कूल के हेडमास्टर थे अब्दुल रब। और स्कूल में बहुत सारा परिवर्तन हो गया था, जो धोरन गाँव है वो उसमें भी बदलाव आ गया था, और पहले जिस तरह अब्दुल रब थे उसी तरह अभी भी है, उनमें कोई बदलाव नहीं था, ठीक है। लेकिन बता रहे हैं Salam bin razzak कि जब मैं उस स्कूल में गया, अब्दुल रब हमसे बात किए और वहाँ का स्कूल का मुआयना करने के लिए मैं गया था उस स्कूल में, तो स्कूल का मुआयना कर लिया और सब कार्यक्रम ठीक चल रहा था, स्कूल की स्थिति ठीक थी। मैंने अब्दुल रब यानी कि हेडमास्टर को बता दिया और उसके बाद से अब्दुल रब बोले हमसे कि आज रात को आपको हमारे यहाँ खाने आना है, यानी कि दावत वगैरह दिया जाता है ना, तो दावत अब्दुल रब साहब दिए Salam bin razzak को, ठीक है। तो Salam bin razzak बोले कि ठीक है, मैं आपके घर आ जाऊँगा शाम को, आप चले जाइए, ज़रा हमको यहाँ का नज़ारा देखना है, क्योंकि 25 साल के बाद मैं यहाँ पर आया हूँ। ध्यान में रखिएगा, अब्दुल रब तो चले गए, लेकिन Salam bin razzak वहाँ के नज़ारे को देख रहे थे कि दाएँ तरफ मस्जिद का गुंबद दिखाई दे रहा है, हरा कलर का गुंबद और मीनार के साथ, तालाब में दो चार बच्चे नहा रहे हैं और कुछ दूरी पर चावल की मिल है, चावल की फैक्ट्री, जहाँ से धुक धुक की आवाज़ आ रही है, ऐसे लग रहा है कि सन्नाटे का दिल धड़क रहा हो, ठीक है ना। तो इस तरह का नज़ारा देखते हैं और पूरा गांव देखते हैं कि देखो गांव में कितना परिवर्तन आ गया है, गांव कितना बदल गया है, स्कूल कितना बदल गया है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ देता है कि Salam bin razzak धोरन गाँव के एक स्कूल में किस तौर पर आए रहते हैं, तो याद रखिएगा इंस्पेक्टर के तौर पर आए रहते हैं। ये 25 साल के बाद इंस्पेक्टर के तौर पर आए रहते हैं, इंस्पेक्टर बनकर, लेकिन उसी स्कूल में वो 25 साल पहले क्या थे, टीचर थे, मास्टर साहब हुआ करते थे। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है, याद रखना है हमेशा सही सही आप लोग को आंसर टिक करना है। साथ में आप लोग को बताते चल रही हूँ कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। अब देखिए Salam bin razzak जब वहाँ के नज़ारे को देखें, गाँव को देखें, स्कूल को देखें, तो 25 साल पहले की कहानी उनको याद आने लगी। अब Salam bin razzak जो है ना 25 साल पहले लेकर चले गए हैं, यानी कि 25 साल पहले की कहानी बता रहे हैं जब वो टीचर हुआ करते थे उसी स्कूल में, ठीक है। तो अब आप लोगों को मैं 25 साल पहले लेकर चलती हूँ, जब Salam bin razzak यानी कि लेखक जो है ना वो मास्टर साहब यानी कि टीचर हुआ करते थे, ठीक है। तो अब आप समझिए कि 25 साल पहले आप लोग चले गए। तो हुआ ये था कि Salam bin razzak पहली बार उस स्कूल में टीचर बनकर आए थे। अब ये 25 साल पहले की कहानी है, 25 साल पहले चले जाइए, ठीक है। तो पहली बार स्कूल में Salam bin razzak यानी कि मुसन्निफ़ जो है ना वो टीचर बनकर आए थे। काफ़ी नया नया था, पहला जो अनुभव है पहला ही होता है, आदमी थोड़ा सा नर्वस टाइप का रहता है। तो पहली बार आए थे, पहला दिन जो है ना इनका अच्छा गया, बच्चों को अच्छे से पढ़ाए उस स्कूल में। और उनके अलावा Salam bin razzak के अलावा दो और टीचर थे, अमीर अली और जनाब बदरुद्दीन साहब। जनाब बदरुद्दीन जो थे ना वो स्कूल के इंचार्ज भी थे।
और नॉर्मली जिस तरह Salam bin razzak एक टीचर थे, मास्टर साहब थे, बिल्कुल उसी तरह अमीर अली भी एक टीचर थे। पहला दिन अच्छा गया। उसके अगले दिन Salam bin razzak जो है ना अपने कमरे में बैठे हुए थे, उनके साथ अमीर अली भी थे और जो कि ये चाय पी रहे थे अमीर अली। तभी एक नौजवान आया, Salam bin razzak को देखकर लगा कि हाँ ये चौबीस पच्चीस साल का होगा, ना भी गोरा भी नहीं था, सांवला था और मतलब हट्टा कट्टा था, शरीर था उसका और चौबीस पच्चीस साल देखने में लग रहा था। आकर सलाम किया अमीर अली और Salam bin razzak को, सलाम वालेकुम मास्टर साहब। तो वालेकुम अस्सलाम हुआ। और उसके बाद से उस लड़के के हाथ में पानी का थैला था। आकर Salam bin razzak के घर में जो घड़े और बाल्टी रखे हुए थे उसमें अपने थैले से पानी भरने लगा। और पानी भरते हुए वो लड़का जो है ना अमीर अली से बोला कि लगता है नए मास्टर साहब आए हैं। तो अमीर अली बोले जी हाँ, इनका नाम है Salam bin razzak। और अमीर अली Salam bin razzak को बताए कि देखिए ये जो लड़का है इसका नाम है ibrahim saqqa, याद रखिएगा ibrahim saqqa नाम का ये अफसाना है और इस, इस अफसाना का मरकज़ी किरदार ये खुद लड़का रहता है जिसका नाम रहता है ibrahim saqqa, ठीक है ना। तो जिसके ऊपर ये कहानी लिखी गई है ये लड़का रहता है ibrahim saqqa। बताते हैं अमीर अली कि इसका नाम ibrahim saqqa है और ये एक साकी है। साकी कहते हैं जो पानी दूसरों को पिलाता है। रेगिस्तानी इलाके में पानी की कमी होती है तो जो गांव होते हैं वहाँ पर एक इंसान को मुकर्रर कर दिया जाता है, उसको ड्यूटी दे दी जाती है कि तुमको सभी लोगों को पानी पिलाना है, ठीक है ना। तो जो ड्यूटी दी गई थी वो ibrahim saqqa को दी गई थी। मतलब ibrahim saqqa क्या था, एक साकी था, सभी लोगों को यही पानी पिलाता था। तो वही अमीर अली बोले कि एक साकी है, सभी लोग इसी के हाथ से पानी पीते पीते हैं और यही सबको पानी पिलाता है, ठीक है। तो Salam bin razzak सुने उसके बारे में और बोले अच्छा तब तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। और उसके बाद से ibrahim saqqa तो पानी भरकर चला गया, मतलब खुश भी हो रहा था कि चलो मेरी तारीफ़ हो रही है। अमीर अली तारीफ़ किए थे ना कि सभी लोग इसी के हाथ से पानी पीते हैं, तो इसीलिए अंदर ही अंदर खुश भी हो रहा था और जल्दी जल्दी पानी घड़े और बाल्टी में भरकर और चला गया, ठीक है। अगले दिन फिर जो Salam bin razzak है यानी कि लेखक अपने कमरे में बैठकर मसनवी पढ़ रहे थे, शौक़ लखनवी की मसनवी ज़हर इश्क नाम का मसनवी पढ़ रहे थे, ठीक है। तभी वापस वो ibrahim saqqa है लड़का वापस आया और फिर से उनके घर में रखे हुए घड़े और बाल्टी में पानी भरने लगा। सलाम अलैकुम करके आया और घड़े और बाल्टी में पानी भरने लगा, ठीक है। और भरते हुए पूछा Salam bin razzak से कि मास्टर साहब, उस वक्त मास्टर साहब ही सभी लोग बोला करते थे टीचर लोगों को, अभी ना सर सर बोला जाता है लेकिन पहले मास्टर साहब बोला जाता था। तो जो ibrahim saqqa है ये पानी भरने के दौरान Salam bin razzak यानी कि मास्टर साहब, अब मैं इनको मास्टर साहब ही बोलूँगी, ठीक है, टीचर ही बोलूँगी क्योंकि पच्चीस साल पहले की कहानी हो रही है तो इनको टीचर ही बोलते हैं, ठीक है। तो ibrahim saqqa जो है पानी भरने के दौरान बोला मास्टर साहब अगर आप बुरा ना माने तो एक बात मैं आपसे पूछूं? तो मास्टर साहब जो है यानी कि लेखक वो थोड़ा देर के लिए हिचकिचाए, फिर बोले कि अच्छा पूछो।
क्या पूछना चाहते हो? तो ibrahim saqqa बोला, सुना है कि आप शेर व शायरी भी करते हैं। ये सुनकर मास्टर साहब बहुत ज़्यादा खुश हुए, क्योंकि उनको लग रहा था कि हमारी शेर व शायरी की तारीफ़ चारों तरफ हो रही है, हमारे शेर व शायरी के चर्चे पूरे गांव में फैल रहे हैं, इसी वजह से इनको खुशी हो रही थी। लेकिन अपनी खुशी को जाहिर नहीं किए, मतलब ये दिखाना नहीं चाहते थे कि ये बहुत ज़्यादा खुश है, इसलिए खुशी को कंट्रोल किए। अंदर ही अंदर खुश थे लेकिन जतला नहीं रहे थे। तो खुशी को कंट्रोल करते हुए बोले, अच्छा तुम्हें किसने बताया? तो ibrahim saqqa बोला कि वो अब्दुल्ला भैंसा बताया था। तो मास्टर साहब बोले, अब्दुल्ला भैंसा वो सरपंच का लड़का? तो ibrahim saqqa बोला कि जी वो सरपंच का लड़का अब्दुल्ला भैंसा। तो मास्टर साहब बोले, मैं तो किसी सरपंच के लड़का को नहीं जानता। मतलब ये जानते थे लेकिन जानबूझकर इग्नोर कर रहे थे, क्योंकि अपनी तारीफ़ करवाना चाहते थे ना, तो इसी वजह से बोला कि मैं तो किसी अब सरपंच के लड़के को नहीं जानता हूँ। तो ibrahim saqqa बोला कि अच्छा छोड़िए ना, बताइए आप शेर व शायरी करते हैं कि नहीं? तो मास्टर साहब बोले कि कर लेता हूँ, लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? तो ibrahim saqqa बोला कि क्योंकि मैं भी थोड़ा बहुत शेर व शायरी कर लेता हूँ। ये बात सुनकर मास्टर साहब चौंक गए, मतलब ibrahim saqqa के हुलिये को देख रहे थे, एकदम फटा पुराना कपड़ा पहना था, कोट जो पहना था वो लगता है एक बहुत दिन का पहना हुआ कोट था, मतलब बहुत गंदा हो गया था कोट, और अध अधपट अधफटा पैंट नहीं होता है वही पहना हुआ था, अधफटा पैंट और कोट बहुत गंदा फटा चटा कपड़ा पहना था। तो ये हुलिये को देखकर मास्टर साहब को लग ही नहीं लग, लग ही नहीं रहा था कि वो शेर व शायरी करता है। तो बोले कि तुम शेर व शायरी कर लेते हो? तो बोला कि जी मास्टर साहब मैं कर लेता हूँ, अगर आप हमको इजाज़त दें तो कल मैं शाम को आ जाऊँ अपनी किताब को लेकर जिसमें शेर व शायरी लिखता हूँ, अपनी कॉपी को लेकर, और आपको पढ़कर सुनाऊँगा, ठीक है। तो मास्टर साहब बोले आ, कुछ मतलब इनको लग रहा था कि ibrahim saqqa को मना कर दे, लेकिन ibrahim saqqa जो है ना वो इतना अच्छे तरीके से इतना प्यार से पूछा भी था कि कल मैं आपके पास आ जाऊँ, आपको मैं शेर व शायरी अपना सुनाऊंगा और आप सुनिएगा, मतलब मेरे शेर व शायरी कैसी है। इस तरह बहुत प्यार से पूछा था ibrahim saqqa। Salam bin razzak को मतलब लग रहा था कि मना कर दे हुलिये को देखकर, लेकिन उसका पूछने का जो तरीका था उसकी वजह से Salam bin razzak बोले कि अच्छा ठीक है, कल मगरिब की नमाज़ के बाद तुम आ जाना और शेर व शायरी हमको सुनाना, ठीक है, मैं देख लूँगा तुम्हारी शेर व शायरी कैसी है, ठीक। उसके बाद से ibrahim saqqa चला गया। और जब मास्टर साहब गए स्कूल में पढ़ा रहे थे तो उनके जो एक और टीचर थे अमीर अली, मतलब उनके जैसा एक और टीचर अमीर अली, उनसे जो है ना मास्टर साहब यानी कि Salam bin razzak अम ibrahim saqqa के बारे में पूछ रहे थे कि वो बहुत अच्छा लड़का है, बात बहुत अच्छा से करता है, और उसके बाद से उसके बारे में ज़िक्र कर रहे थे मास्टर साहब अमीर अली से। लेकिन अमीर अली जो है ना Salam bin razzak को यानी कि मास्टर साहब को बोल रहे थे कि अरे इब्राहिम चक्का ibrahim saqqa जो है ना वो अच्छा लड़का नहीं है, फालतू लड़का है, उसके बारे में आप ज़्यादा मतलब उस उस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, आप कहीं ट्यूशन क्यों नहीं पकड़ लेते हैं, देखिए मैं कितना अच्छा घर पर जाकर बच्चों को पढ़ाता हूँ, ट्यूशन भी मिल मतलब ट्यूशन पढ़ाता हूँ घर पर बच्चों के पास जाकर, और हमें खाने को भी मिलता है, तो आप क्यों नहीं ट्यूशन पकड़ लेते हैं। तो Salam bin razzak बोलते हैं अमीर अली से कि देखो मैं स्कूल में पढ़ाना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं किसी के घर जाकर नहीं पढ़ाना चाहता, ठीक है ना, मुझे मतलब स्कूल में ही पढ़ाना अच्छा लगता है, मैं नहीं चाहता कि मैं किसी के घर जाकर पढ़ाऊँ। तो अमीर अली बोले कि नहीं, मतलब जाकर पढ़ाना चाहिए, बहुत फ़ायदा होता है, मतलब अगर आप पढ़ाते हैं तो जो स्कूल में पढ़ाया जाता है उससे कई ज़्यादा फ़ायदा ट्यूशन पढ़ाने से होता है। बच्चों के घर जाकर पढ़ाओ, खाने को भी मिलता है और जितना स्कूल से फ़ी मिलता है उससे कई ज़्यादा तो ट्यूशन पढ़ाने से ही मिल जाता है। तो मास्टर साहब बोले कि नहीं, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं करूँगा, मैं स्कूल में ही पढ़ाऊँगा। उसके बाद से ये बात ख़त्म हो जाती है। शाम का वक्त होता है, मगरिब की नमाज़ पढ़ लेने के बाद Salam bin razzak जो है ना, यानी कि मास्टर साहब अपने कमरे में बैठकर किताब पढ़ रहे होते हैं। तो आता है कौन, ibrahim saqqa आता है मगरिब की नमाज़ के बाद, एकदम बहुत अच्छे से तैयार होकर आता है, कुर्ता पजामा पहने हुए, बाल झाड़े हुए और हाथ में अपने कॉपी को लिए हुए आता है। Salam bin razzak को सलाम करके, यानी कि सलाम वालेकुम मास्टर साहब करके अंदर एंटर किया, घर में आया और उसके बाद से बोला कि लीजिए मास्टर साहब, मैं अपनी कॉपी अपने साथ लेकर आया हूँ, इसमें देखिए मैं शेर व शायरी लिखा हूँ, बताइए मैं कैसा शेर व शायरी लिखता हूँ, कोई गलती होगा तो बताइए। तो Salam bin razzak लिए हाथ में कॉपी और पढ़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पढ़ नहीं पाए। पता है क्यों? क्योंकि बहुत छोटा छोटा लिखा गया था, एकदम चींटी बराबर लिखा गया था, इसको पढ़ नहीं पा रहे थे। तो Salam bin razzak खुद दिए कि लो भाई तुम ही पढ़कर सुनाओ, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, इतना छोटा छोटा लिखा गया है। तो वो पढ़कर सुनाने लगा ibrahim saqqa Salam bin razzak को शेर व शायरी। ठीक ठाक पढ़ रहा था, लेकिन Salam bin razzak बोले कि देखो तुम्हारे अंदर ख्यालात है, मतलब कुछ इस तरह का पढ़ रहा था कि तुम्हारा हमेशा खिड़की के पर आना और नाजुक से दिल पर बिजली गिराना, इस तरह का शायरी पढ़ रहा था ibrahim saqqa। तो Salam bin razzak बोले कि देखो ख्यालात तो तुम्हारे पास है, लेकिन ख्यालात को ढालने के लिए लफ्ज़ों की कमी है, तो तुम्हें क्या करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ना होगा ताकि तुम्हें लफ्ज़ों पर पकड़ बने। वर्ड रहेगा, लफ्ज़ रहेगा, लफ्ज़ों की भंडार रहेगी, तभी तुम ख्यालात को ढाल सकोगे। तो तुम ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ो और लफ्ज़ को समझने की कोशिश करो। तो ibrahim saqqa बोलता है मैं तो किताबें पढ़ता हूँ। तो Salam bin razzak बोले अच्छा तुम किताबें पढ़ते हो, बताओ कौन कौन सा किताब पढ़ते हो। ibrahim saqqa बोलता है पढ़ता हूँ ना, किस्सा दाए हलीमा, किस्सा नूरनामा, किस्सा यूसुफ जुलेखा, किस्सा तोता मैना। तो ये सुनकर Salam bin razzak को अंदर ही अंदर हंसी आई। उसके बाद से बोले कि देखो ये सब किताबों से कुछ नहीं होगा, तुम्हें शेर व शायरी से रिलेटेड किताबें पढ़नी होगी। तो वो अपने बहुत सारी किताब रखे हुए थे ना अपने घर में, उसी में से एक पुराने एडिशन का किताब निकाल कर देते हैं ibrahim saqqa को कि लो इसको हमेशा पढ़ते रहना और लफ्ज़ों का जो तुम्हारे अंदर कमी है ना, लफ्ज़ों को पकड़ने की कोशिश करो। अगर तुम इसको अच्छे से पढ़ते हो तो तुम्हारे अंदर लफ्ज़ों की भंडार लग जाएगी और फिर तुम अपने ख्यालात को अच्छे तरीके से ढाल पाओगे, ठीक है ना। तो ibrahim saqqa ले लिया उस किताब को और उसी वक्त पढ़ने भी लगा। तो कुछ देर हुआ इसी तरह, दो तीन मिनट के बाद Salam bin razzak बोले कि अच्छा तुम खाना खा लिए हो रात का? तो ibrahim saqqa बोला नहीं मास्टर साहब, मैं जाकर बनाऊंगा और दोपहर का चटनी रखा हुआ है वो थोड़ा मिला लूँगा और खाना बनाकर फिर खाऊंगा। तो उसके बाद से अच्छा Salam bin razzak बोले अच्छा कोई बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरह रात मतलब रात हो गया, सलाम ibrahim saqqa चला गया किताब लेकर। और फिर अगले दिन Salam bin razzak जो है ना अपने कमरे में थे, तो बैठे हुए थे, किताब वगैरह पढ़ रहे थे, बारह बजे का समय था। तो ibrahim saqqa फिर वापस आया और वही पानी का थैला लेकर पानी भरने के लिए, घड़े और पानी में भरने के लिए आया। सलाम अलैकुम किया, सलाम अलैकुम मास्टर साहब, वालेकुम अस्सलाम, Salam bin razzak बोले। और फिर आया और फटाफट घड़े और बाल्टी में पानी भरने लगा और बोल रहा था, बहुत ज़्यादा खुश था कि पता है मास्टर साहब, जो आप हमको किताब दिए है ना, उसमें से दो तीन शेर तो मुझे इसी तरह याद हो गया है, तीन चार शेर मैं तो इसी तरह याद कर लिया हूँ। तो Salam bin razzak बोले अच्छा ऐसा बात है, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, याद करते रहो, लफ्ज़ों की भंडार लगेगी तुम्हारे अंदर। उसके बाद से क्या हुआ, फिर चला गया सलाम ibrahim saqqa जो है ना पानी भरकर चला गया। फिर दो तीन घंटा के बाद वापस आया ibrahim saqqa और बोला कि मास्टर साहब, मास्टर साहब, आपको बेदार खां देशमुख के यहाँ खाने जाना है। बेदार खां देशमुख के यहाँ क्या करने जाना है, खाने जाना है, रात का खाना खाने चले जाइएगा। तो समझ में आ गया Salam bin razzak को कि क्यों जाना है खाने, क्योंकि उनके घर में बेदार खां देशमुख के यहाँ छोटे छोटे बच्चे थे और बच्चों को पढ़ाने से पहले जो है ना, ट्यूशन पढ़ाने से पहले खाना खिलाया जाता है, तो वही खाने के लिए जाना था Salam bin razzak को। तो वही ibrahim saqqa आकर बोला, मतलब ये एक तरह से जो खबर पहुँचाने का भी काम करता था ibrahim saqqa, तो वही आकर बोला था Salam bin razzak को कि जाकर बेदार खां देशमुख के यहाँ खा लीजिएगा। तो Salam bin razzak सोचे कि मेरे पास टिफ़िन में कुछ खाना बचा हुआ है, मैं दे देता हूँ ibrahim saqqa को, वो खा लेगा। तो Salam bin razzak बोले इब्राहिम सुनो इधर आओ। तो आ गया ibrahim saqqa, बोला कि क्या हुआ मास्टर साहब? तो बोले मास्टर साहब यानी कि लेखक बोले कि देखो मेरे टिफ़िन में कुछ खाने बचे हुए हैं, या तो खा लो, अगर नहीं खाना चाहते हो तो घर लेकर चले जाओ, खाकर और फिर मुझको टिफ़िन वापस कर देना। ibrahim saqqa चुपचाप रहा, एकदम सीरियस, और फिर थोड़ी देर के बाद जाने लगा। Salam bin razzak बोले अरे जा क्यों रहे हो, मैं तुमसे क्या बोला, जाओ ले लो टिफ़िन और लेकर चले जाओ घर, खा कर और फिर ला कर दे देना। फिर भी जाने लगता है, बोलते हैं कि रुको जरा, क्यों जा रहे हो इसी तरह, लेते जाओ टिफ़िन, क्या हुआ? तो तब जो है ना ibrahim saqqa बोलता है कि माफ़ कीजिएगा मास्टर साहब, लेकिन मैं ऐसा बचा हुआ कुचा हुआ खाना नहीं खाता, मैं किसी का दिया हुआ खाना नहीं खाता, मैं अपने मेहनत पर विश्वास करता हूँ, मैं मेहनत से कमाई करता हूँ यानी कि कमाता हूँ, और जो भी मैं कमाता हूँ, जो भी मुझको पैसे मिलते हैं उससे सामान खरीद कर लाता हूँ और ख़ुद बनाता हूँ और ख़ुद खाता हूँ। मैं अपने मेहनत पर विश्वास करता हूँ, किसी का दिया हुआ खाना नहीं खाता। अगर इस तरह देखूँ तो रोज़ मुझे चार पाँच घर से खाने मिल जाएंगे, इतना मेहनत करता हूँ हर रोज़, मतलब हर रोज़ पाँच छः घर से मुझे खाने मिल जाएंगे, लेकिन मैं नहीं खाता हूँ। मैं खुद से मेहनत करता हूँ, पैसा कमाता हूँ, लाता हूँ, बनाता हूँ और तब खाता हूँ। अपने मेहनत पर मैं विश्वास करता हूँ। उसके बाद से ibrahim saqqa चला गया। ये बात जो है ना मास्टर साहब को बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया। वो चौंक गए कि देखो कितना ibrahim saqqa जो है ना कितना खुददार लड़का है, अपने मेहनत पर विश्वास करता है। चाहता तो ये चार पांच घर से इसको हर रोज़ खाने मिल जाते, खा सकता था, लेकिन ये नहीं खाता है क्योंकि ये अपने मेहनत पर विश्वास करता है, खुद से मेहनत करके खुद से खाता है।
ये बात बहुत ज़्यादा मोटिवेट की मास्टर साहब को। और ये भी क्या किए, इन इनके पास जो गांव से खाना आता था ना उसको रुकवा दिए, यानी कि बारी को, गांव से जो बारी आती थी, हर लोगों के घर से जो खाना आता था इनके पास, वो रुकवा दिए और ख़ुद से अब ये बनाकर खाना स्टार्ट हो, मतलब बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो गए ibrahim saqqa की बातों से। और ये भी खुद से खाना ख़रीदते थे, मतलब चावल वगैरह ख़रीदते थे और ख़ुद से बनाकर खुद से खाना स्टार्ट कर दिए। तो ibrahim saqqa दौड़ा हुआ आया, बोला कि अरे मास्टर साहब, आपने गांव की बारी क्यों बंद कर दी, गांव के लोग का खाना क्यों नहीं खा रहे हैं? तो मास्टर साहब बोला, मतलब मास्टर साहब बोले कि तुम भी तो किसी का दिया हुआ खाना नहीं खाते हो ना। तो ibrahim saqqa बोला अरे दिया हुआ खाना और गांव की बारी में अंतर होता है ना। तो मास्टर साहब बोले कि कोई अंतर नहीं होता है, जो बचा हुआ खाना है वो इंसान खुद जाकर लेकर खाता है, बस गांव की बारी में इतना ही अंतर है ना कि गांव के लोग मेरे पास खाना लाकर पहुंचा रहे हैं, बस इतना ही अंतर है ना, इसीलिए मैं छोड़ दिया, अब मैं खुद से खाना बनाऊंगा और खुद से खाऊंगा। ठीक है, इसी तरह चलता रहा चलता रहा, कई दिन बीत गए। और Salam bin razzak, एक बार की बात है कि सोए हुए थे, रात का समय था, अचानक तेज़, मतलब गांव में बहुत तेज़ शोर मचा। उठे उतनी रात को जो है ना Salam bin razzak की नींद खुल गई, बाहर निकल कर लोगों से पूछे तो पता चला कि बेदार खां देशमुख के यहाँ कोई चोर घुस आया है। ठीक है, उसके बाद से अगले दिन वो पढ़ाने गए, स्कूल में पढ़ाए। इसी तरह कुछ और दिन बीत गया। एक दिन हुआ ये कि Salam bin razzak खिचड़ी बना रहे थे खुद से। ibrahim saqqa आया लेकर चावल की रोटी और चटनी, बोला कि मास्टर साहब मैं आपके लिए बहुत प्यार से बना कर लाया हूँ, लीजिए खा लीजिए। Salam bin razzak बोले कि देखो तुम पहले क्यों नहीं बताए, अगर पहले बता दिए रहते तो मैं अपना खिचड़ी नहीं बता बनाता। अच्छा आ जाओ, कोई बात नहीं है, तुम भी मेरे साथ बैठ कर खा लो, इस तरह खाना बचेगा नहीं, मेरी खिचड़ी भी ख़त्म हो जाएगी और तुम्हारा खाना भी ख़त्म हो जाएगा, चलो साथ में बैठ कर खा लेते हैं। तो मास्टर साहब और ibrahim saqqa साथ में बैठ कर खा रहे थे। ibrahim saqqa मुस्कुराता हुआ पूछा मास्टर साहब से कि मास्टर साहब आपकी शादी हो गई है? तो मास्टर साहब बोलते अरे अभी कहाँ, मेरी तो अभी मंगनी हुई है, और बताओ तुम्हारा, तुम्हारी शादी हुई कि, कि नहीं? तो ibrahim saqqa बोलता है कि नहीं अभी मेरी शादी कहाँ हुई है, मुस्कुराते हुए बोलता है। और याद रखिएगा ibrahim saqqa फोर्थ क्लास तक, चौथी क्लास तक पढ़ा रहता है। पूछते हैं मास्टर साहब कहाँ तक पढ़े हो, तो फोर्थ क्लास तक पढ़ा रहता है। और फिर पूछते हैं कि मतलब कि तुम्हारी शादी लगी हुई है कि नहीं, मतलब तुम्हारी शादी हो गई कि नहीं? तो ibrahim saqqa बोलता है कि अभी कहाँ, मेरी शादी नहीं हुई, मुस्कुराते हुए बोलता है। तो मास्टर साहब बोलते हैं कि अच्छा तो तुम्हारे नज़र में कोई लड़की है जिसे तुम चाहते हो, बताओ हमसे, मैं तुम्हारा शादी उससे लगवा दूंगा। <laughs> ibrahim saqqa ये बात सुनकर ना उसका एक्सप्रेशन चेंज हो गया चेहरे का, मतलब सीरियस हो गया है वो। जैसे ही ये बात आया ना शादी का, इसकी शादी का, तो उसका चेहरे का एक्सप्रेशन चेंज हो गया, अचानक सीरियस होकर अब जल्दी जल्दी खाने लगा। तो मास्टर साहब बोले कि क्या हुआ, तुम अचानक ऐसे क्यों बिहेव करने लगे? तो बोला कि कुछ नहीं मास्टर साहब, और खाने लगा, जल्दी जल्दी खाकर और जल्दी जल्दी हाथ धोकर और चला गया तुरंत। मास्टर साहब बाद में सोचने लगे कि कहीं मैंने ही तो ibrahim saqqa को कुछ नहीं ना बोल दिया।
नहीं, मैंने तो कुछ नहीं बोला। फिर ये अचानक ibrahim saqqa का एक्सप्रेशन क्यों चेंज हो गया और इतना सीरियस होकर जल्दी जल्दी खाना खाकर क्यों चला गया? उसके बाद से कई दिनों तक मास्टर साहब की ibrahim saqqa से मुलाकात नहीं हुई। स्कूल में भी पूछते थे मास्टर साहब अमीर अली से, तुमको ibrahim saqqa दिखाई दिया? हाँ दिखाई देता है। मतलब बहुत दिनों से मास्टर साहब से ibrahim saqqa की मुलाकात नहीं हुई थी, लेकिन कुछ दिनों के बाद मुलाकात हुई तो मास्टर साहब बोले ibrahim saqqa से, अरे ibrahim saqqa कुछ हुआ है क्या? इब्राहिम तुमको कुछ हुआ है क्या? उस दिन तुम मुझसे बिना बताए ही चले गए सीरियस होकर, तुम्हारे चेहरे का एक्सप्रेशन ही चेंज हो गया, मैंने तुमको कुछ बोल दिया है क्या? तो ibrahim saqqa बोला, नहीं मास्टर साहब, आपकी बातों का भला मैं बुरा मान सकता हूँ, बिल्कुल नहीं। उसके बाद से फिर इतना ही बात हुआ और फिर ibrahim saqqa चला गया। ठीक है, कुछ दिनों के बाद जो है ना मास्टर साहब सोए हुए थे और रात को सोए थे ठीक, और सुबह में लेट से उठे। लेट से उठे मतलब स्कूल की घंटी की जब आवाज़ सुनाई दी तब ये उठे थे। फटाफट तैयार होकर स्कूल में पहुँचे पढ़ाने के लिए। तो देखते हैं कि प्रेयर में जितने भी लड़के खड़े रहते हैं ना, बहुत कम बच्चे आए थे। तो मास्टर साहब अमीर अली से पूछे कि आज बच्चे इतना कम क्यों हैं, बेतहाशा कम दिखाई दे रहा है, ऐसा क्यों? तो अमीर अली बोले, तुम आपको कुछ नहीं पता है रात को क्या हुआ? तो मास्टर साहब बोले कि नहीं, मुझको तो कुछ भी नहीं पता है, रात को क्या हुआ था। पूछे अमीर अली से, तो अमीर अली बताए, अरे रात को पता है क्या हुआ, बेदार खां देशमुख की जो बहन है ना, उसको उसकी मौत हो गई कुएं में। तरह तरह के लोग तरह तरह की बातें बना रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि उस दिन जो चोर घुसा था रात को वो कोई चोर नहीं था, बेदार खां देशमुख की बहन का आशिक था जो उससे मिलने के लिए आया था। और जब ये बात उनके घर वालों को पता चली तो फिर या तो बेदार खां देशमुख के घर वाले बहुत ज़्यादा पीटे होंगे, मारे होंगे बहन को और कुएं में वही डाल दिए होंगे, या फिर मारने पीटने की वजह से ये खुद परेशान हो गई होगी तो खुद कुएं में जाकर कूद कर खुदकुशी कर ली होगी। तरह तरह के लोग तरह तरह की बातें बना रहे थे। ये बात जो है ना मास्टर साहब सिर्फ चुपचाप सुन रहे थे। उसके बाद से बेदार खां देशमुख उस गांव का सबसे हट्टा कट्टा इंसान था और सबसे मतलब मालदार इंसान था, पैसे इसके पास बहुत ज़्यादा थे और इंसान को देखकर डर नहीं लगने लगता है कितना ख़तरनाक होगा ये, एक मतलब <laughs> एक मारेगा तो आदमी गिर जाएगा। उसी तरह ये भी था एकदम हट्टा कट्टा दिखने में और आ, आप बोल सकते हैं रूड टाइप का इंसान होता है, उसी तरह ये भी था। और उसी की बहन का इंतकाल हो गया था मतलब कुएं में गिर कर। तो मस्जिद में ऐलान हुआ कि इतना बजे बेदार खां देशमुख की बहन का जनाजा उठाया जाएगा, मतलब ऐलान कर दिया गया, टाइम भी बता दिया गया। ये सभी लोग, गांव के लोग, सभी लोग को पता चल गया कि हाँ इतना बजे दफना दिया जाएगा बेदार खां देशमुख की बहन को। रात का समय बताया गया। सभी लोग जो है ना रात के समय तैयार हो गए और बेदार खां देशमुख की बहन को चारपाई पर सुला दिया गया, जो मैयत था उसको चारपाई पर सुला दिया गया। और उसके बाद से क्या किया गया, चारों तरफ से चारों लोग जो है ना चार कंधे दिए और फिर लेकर जा रहे थे। पहले मतलब मैयत को लेकर जाया लेकर जा रहे थे और उसके बाद से पीछे ढेर सारी भीड़ एक साथ जा रही थी। रात का समय था, आसमान में तारे नज़र आ रहे थे और तेज़ हवाएं चल रही थी, बहुत तेज़, मतलब मौसम ख़राब टाइप का हो गया था। और उसके बाद से आगे मैयत चल रहा, मतलब आए आगे मैयत को लेकर लोग जा रहे थे और उसके बाद से पीछे ढेर सारी भीड़ जा रही थी और सबसे पीछे जा रहे थे मास्टर साहब। वो सोच रहे थे कि आगे मैयत है और उसके बाद से भीड़ बहुत ज़्यादा पीछे है, मैं सबसे लास्ट में चलता हूँ, मौसम भी ख़राब है, मैं सबसे लास्ट में चलता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है और रात का भी समय है। तो सबसे लास्ट में ये जा रहे थे मास्टर साहब। लेकिन इनको एहसास हुआ कि मैं लास्ट में हूँ लेकिन मेरे मेरे पीछे भी कोई आ रहा है। मास्टर साहब को ऐसा लगा। तो सच में वो पीछे देखे तो एक काली कंबल कोढ़े आदमी आ रहा था पीछे पीछे। बोले कि चलो मैं सबसे पीछे हूँ, मुझको लगा लेकिन मेरे पीछे भी कोई कोई आ रहा है, कोई आ रहा है, ठीक है ना। लेकर गए लोग कब्रिस्तान में और बेदार खां देशमुख की बहन की कब्र को खोदा जाने लगा और कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया बेदार खां देशमुख को। जिन लोगों को जनाजा का नमाज़ पढ़ना था, और याद रखिएगा मास्टर साहब पहली बार जनाजा का नमाज़ पढ़ने जा रहे थे। बेदार खां देशमुख की बहन को जब दफनाने के लिए जा रहा था उस वक्त जनाजा दिया जा रहा था, उस वक्त जो है ना पहली बार मास्टर साहब जनाजा देने गए थे, जनाजा का नमाज़ पढ़ने, लेकिन पढ़े नहीं नमाज़। जिन लोगों को जनाजा का नमाज़ नहीं पढ़ना था उनको अलग कर दिया गया और जिनको पढ़ना था तो वो तो पढ़ ही रहे थे, लेकिन जिन लोगों को नहीं पढ़ना था वो अलग हो गए। तो मास्टर साहब भी जनाजा का नमाज़ नहीं पढ़ रहे थे, वो एक पेड़ के नीचे खड़े हो गए और चुपचाप देख रहे थे। तो पता है वो पेड़ के नीचे जब खड़े थे ना तो देखे कि एक काली कंबल ओढ़े वो आदमी आ रहा है जो कि सबसे पीछे चल रहा था। मैं तो पीछे चल ही रहा था, आगे मैयत को लेकर जा रहा था, जा रहे थे लोग और उसके पीछे सभी लोगों की भीड़ थी और सबसे पीछे मैं था और मेरे पीछे भी कोई और था काली कंबल को ओढ़े हुए। तो वही आदमी जो है ना आता है, मास्टर साहब के कंधे पर हाथ रखता है और धीरे से बोलता है मास्टर साहब। तब समझ में आ जाता है मास्टर साहब को कि ये कौन है। वो समझ जाते हैं कि ये ibrahim saqqa ही है जो जो कि काली कंबल को ओढ़े हुए है और उसका शरीर जो है ना पूरा तेज़ तप रहा है, मतलब उसको बहुत तेज़ बुखार है, बहुत तेज़, और तेज़ हवाएं चल रही है, बाहर ठंडा भी है और छींक भी रहा है, बुखार है। उसका तबीयत देखकर ये मतलब जो है ना घबरा जाते हैं मास्टर साहब, बोलते हैं कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो ibrahim saqqa बोला कि मास्टर साहब ये लीजिए, हाथ में मुट्ठ एक मुट्ठी मिट्टी लिया रहता है ibrahim saqqa और बोलता है कि मास्टर साहब ये एक मुट्ठी मिट्टी जो है ना मेरी तरफ से उस कब्र उस कब्र पर डाल दीजिएगा। तो मास्टर साहब ले लेते हैं और उसके बाद से जब दफनाया जाता है ना तो मास्टर साहब जो ibrahim saqqa मिट्टी दिया रहता है उसी मिट्टी को कब्र पर डाल देते हैं। और उसके बाद से फिर देखते हैं कि आखिर ibrahim saqqa गया कहाँ, तो कहीं भी नज़र नहीं आता है, सभी लोग चले जाते हैं। इब्राहिम Salam bin razzak यानी कि मास्टर साहब सोचते हैं कि ibrahim saqqa चला गया होगा, उसको बहुत तेज़ मतलब तबीयत भी ख़राब थी उसकी और बहुत तेज़ बुखार भी था, तो वो चला गया होगा, उनको लगा मास्टर साहब को। तो मास्टर साहब भी चले गए और रात को जाकर अपने घर में आराम से सो गए। लेकिन सो जाने के बाद सुबह में जैसे ही सुबह हुआ तो सुबह में बहुत तेज़ शोर मचा फिर दोबारा।
तो घबरा कर उठे मास्टर साहब, किसी मतलब सभी लोग दौड़ रहे थे दौड़ रहे थे, बहुत तेज़ शोर मचा हुआ था पूरे गांव में। ये भी घबरा कर उठे और दरवाज़ा खोल कर किसी आदमी को पकड़ कर बोले कि क्या हुआ है भाई। तो मास्टर साहब से सभी लोग बताए कि अरे जो बेदार खां देशमुख की बहन है ना, उसके कब्र के ऊपर किसी की मैयत पड़ी हुई है। अब ये बात सुनकर मास्टर साहब भी और भी ज़्यादा चौंक गए। अब वो तुरंत जो है ना चप्पल पहने और दौड़ कर फिर गए कब्रिस्तान में। सभी लोगों की भीड़ लगी हुई थी, भीड़ को हटाते हुए और गए तो क्या देखते हैं कि बेदार खां देशमुख की बहन का जो कब्र है उसके ऊपर जिसकी मैयत पड़ी है ना, वो किसी और का नहीं बल्कि ibrahim saqqa का ही है। तब उनको मास्टर साहब को सारी गुत्थी समझ में आई, पूरा कहानी का सार समझ में आया। तब उनको समझ में आया कि अच्छा, तभी तो मैं उस दिन पूछा था शादी का बाद ibrahim saqqa से, जब मेरे साथ खाना खाने बैठा था तो जब मैं पूछा था कि तुम्हारे जहन में कोई लड़की है जिसको तुम पसंद करते हो तो बताओ, मैं तुम्हारी शादी लगवा दूंगा। उस वक्त क्यों ibrahim saqqa का जो है ना शकल और एक्सप्रेशन चेंज हो गया? इस वजह से चेंज हुआ था क्योंकि वो जानता था कि उसकी शादी कभी भी बेदार खां देशमुख की बहन से हो ही नहीं सकती, जिसे वो प्यार करता है, मोहब्बत करता है। क्योंकि बेदार खां देशमुख बहुत बड़ा आदमी रहता है उस गांव का, और बेदार खां देशमुख अपनी बहन की शादी कभी भी एक साकी से, पानी भरने वाले इंसान से होने ही नहीं देगा। और इसीलिए जो है ना ibrahim saqqa का जो चेहरे का एक्सप्रेशन है वो चेंज हो गया था, वो सीरियस हो गया था। पूरी कहानी समझ में आई। और यही ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से दो लोगों की जान चली गई। एक तो बेदार खां देशमुख की बहन की जान चली गई, उसके बाद से ibrahim saqqa की जान बेजान पड़ा हुआ था बेदार खां देशमुख की बहन के कब्र के ऊपर ibrahim saqqa. मास्टर साहब सोच रहे थे कि काश अगर ये बात मैं पहले जान पाता ना तो कुछ ना कुछ ज़रूर कर लेता, दो लोगों को मरने नहीं देता। लेकिन देखिए ऊंच नीच के भेदभाव के वजह से दो लोगों की जान चली गई। और यही सोचते सोचते जो है ना मास्टर साहब उस कब्रिस्तान तक पहुंच जाते हैं जहां पर बेदार खां देशमुख की बहन को दफनाया गया रहता है। ये अब 25 साल के बाद जो इंस्पेक्टर के तौर पर ये बात सोच रहे थे, 25 साल पहले की कहानी, वो सोचते सोचते उसी कब्रिस्तान तक पहुंच जाते हैं जहां पर बेदार खां देशमुख की बहन को दफनाया गया रहता है इंस्पेक्टर के तौर पर। फिर वहाँ पर जो है ना देखते हैं कि पूरा, अब देखिए पूरा गांव चेंज हो गया, स्कूल चेंज हो गया। बहुत इस तरह की कहानी को लोग भुला चुके हैं कि कभी ibrahim saqqa और बेदार खां देशमुख की बहन की मौत भी हुई थी। लोग किस तरह भूल जाते हैं, यही सोच रहे थे। और पूरी कहानी इनको पुराना जो है ना यादें ताज़ा होने लगी थी। तभी जो है ना स्कूल के हेडमास्टर अब्दुल रब हैं, वो आ जाते हैं और बोलते हैं कि अरे इंस्पेक्टर साहब आप यहाँ पर हैं, मैं तो आपको पुल पर ढूंढ रहा था, चलिए चला जाए अब, ठीक है, लगता है आप यहाँ पर आए हैं, आपका कोई ख़ास आदमी यहाँ पर दफन हुआ है इस कब्रिस्तान में, तो जाते हुए इंस्पेक्टर यानी कि Salam bin razzak जो है ना, लेखक इंस्पेक्टर के तौर पर आए रहते हैं ना, तो जाते हुए और इस तरह घूम कर नहीं ताका जाता है और बोलते हैं कि हाँ कोई खास ही आदमी है। और उसके बाद से यहीं पर आपका कहानी, वो लोग चले जाते हैं और यहीं पर कहानी का दी एंड हो जाता है। और इस कहानी के ज़रिए यही बताने की कोशिश की गई है कि जो भेदभाव है ना, ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से ही इस तरह कई लोगों की जान चली जाती है, जिस तरह की ibrahim saqqa और बेदार खां देशमुख की बहन की जान चली गई, मतलब उनकी मौत हो गई। ठीक है, यहाँ पर हो गया आप लोगों का पूर्ण रूप से कहानी कंप्लीट। लेखक के बारे में भी समझ गए, ठीक है, यानी कि 12th क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 10 ये आप लोग का कम्प्लीटली कंप्लीट हो गया। ठीक, कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया, पूरी कहानी समझ में आई तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। और उसके साथ साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।